नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस सायंकालीन संस्करण में। और आज हम बात करने जा रहे हैं केजरीवाल जी, जो आपको ध्यान है कि वो सपना सजोए थे कि वो प्रधानमंत्री बनेंगे। भारत के तो संभवतः नहीं बन पाएंगे, लेकिन वो खालिस्तान का प्रधानमंत्री बनने का पूरा पूरा सपना सजोए हुए हैं। मैं स्वागत कर रहा हूं omkar chaudhary जी का आज केजरीवाल के विषय पर बात करने के लिए।
नमस्कार, नमस्कार।
ओंकार जी, आप केजरीवाल की मानसिकता को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं, तो ये व्यक्ति किस खालिस्तान का प्रधानमंत्री बनना चाहता है? क्योंकि जो खालिस्तानियों ने जो मानचित्र यानी जो नक्शा उन्होंने जारी किया हुआ है, आपने यदि उसको देखा हो तो उसमें पाकिस्तान का एक भी अंश नहीं है, लेकिन जम्मू से लेकर और जोधपुर तक, और उसमें कुछ गुजरात का भी एक एनक्लेव शामिल है, और ये पूरा आपका आ, आ, आधा पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पूरा उत्तराखंड, पूरा हिमाचल, पूरा हरियाणा, और जैसा मैंने बताया राजस्थान का गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर, जैसलमेर पूरा है, और नागौर और जोधपुर।
<laughs>
मैं तो हैरान रह जाता हूँ कि भाई मैं तो <laughs> जोधपुर में बहुत लंबे समय तक रहा हूँ, मैं तो वहाँ पे ए, एक भी मुझे तो नहीं लगता कि बड़ी कभी हफ्तों में कभी कोई सरदार की पगड़ी दिख जाती होगी, तो वो भी उस खालिस्तान में है। तो मुझे लगता है कि केजरीवाल जी को लग रहा है कि ये जो खालिस्तान का मैप है उसके वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं, क्योंकि अकेले पंजाब में तो उनको कोई बनने नहीं देगा।
देखिए, अ, एक मिनट। देखिए, हमें ये समझना पड़ेगा कि पाकिस्तान का कोई हिस्सा इस नक्शे में क्यों नहीं है, या कनाडा में ये खालिस्तान क्यों नहीं बनाते हैं, जहां सबसे ज़्यादा उत्पाती रह रहे हैं और जहां से सर्वाधिक फंडिंग भी हो रही है। भाई, सबसे ज़्यादा जो अ, सिख हैं वो तो अब या तो पाक अधिकृत जो पंजाब है उनका सूबा वहाँ है, या कनाडा में काफ़ी संख्या में है, अमेरिका में भी हैं, ब्रिटेन में भी हैं। जब तब वहाँ पर ये लोग उत्पात करते ही रहते हैं, तो वहाँ क्या सबसे ज़्यादा सुविधाजनक
आजकल ऑस्ट्रेलिया पहुंच गए।
सबसे अधिक सुविधाजनक खालिस्तान तो उसी भूमि पर बन सकता है और रहेगा। पर हमें ये समझना पड़ेगा, और आप तो बहुत बेहतर तरीके से जानते हैं संजय जी, मैं दर्शकों को ये बताऊं कि ये जितनी उछल-कूद होती है और ये जितने जगह के नाम अभी संजय जी ने बताए हैं, ये किसके द्वारा तैयार किए गए हैं, कौन से खालिस्तानी हैं ये? ये आईएसआई के द्वारा तय की गई सूची है और जगह है जिनके इशारे पर ये लोग उछल कूद करते हैं। और कनाडा से भी वित्त पोषण होता है और ब्रिटेन से भी होता है, अमेरिका से भी होता है, लेकिन पाकिस्तान की आईएसआई क्या चाहती रही है कि पंजाब, जो भारत का पंजाब है, वो कभी शांत ना हो। और हमने वो दौर देखा ही है बहुत अच्छे तरीके से, बहुत सारे लोगों को याद होगा। एक मुख्यमंत्री हमने खो दिया था, सेक्रेटरिएट की पार्किंग में ही उनको उड़ा दिया गया था पंजाब चंडीगढ़ में। और जनरल वैद, उन पर अटैक हुआ। बहुत बुरे दिनों से गुजरा है पंजाब और बहुत कहना चाहिए कि बलिदानों के बाद जो है, बहुत कड़ी परीक्षा के बाद वहाँ शांति लौटी थी। संजय जी, हमें 2017 का थोड़ा सा स्मरण करना चाहिए। जिन केजरीवाल की आप बात कर रहे हैं, इन केजरीवाल के बारे में इनके पुराने साथी ने ही खुलासा किया, कुमार विश्वास ने, और बाद में इन चीज़ों की पुष्टि हुई और इनकी तरफ से कभी कोई स्पष्टीकरण दिया नहीं गया कि एक विदेश में रह रहे खालिस्तान समर्थक या खालिस्तान के पैरोकार के आवास पर ये रुके थे 2017 के चुनाव प्रचार के दौरान मोहाली में। और ऐसे ऐसे लोगों के यहाँ अगर आप रुकेंगे, क्या तब आम आदमी पार्टी इतनी फकीरी में थी कि इनके पास होटल में रुकने के पैसे नहीं थे? ये एक संकेत देना होता है कि देखिए हम आप पर कितना भरोसा कर रहे हैं या आपको कितना ऑब्लाइज कर रहे हैं, तो आप हमारा ध्यान रखिए। 2017 में भी कुछ सीटें तो इनकी आ ही गई थी, हालांकि इन्होंने तो जब मतगणना होने वाली थी तो डेरे तंबू गड़वा करके और पूरा जश्न की तैयारी की हुई थी, लड्डू वगैरह भी बट बनवा लिए थे, बंटने की तैयारी थी, लेकिन जब रिजल्ट आए तो पता लगा कि कांग्रेस की 77 सीटें आ गई हैं और ये तो शायद 19 पर या 21 पर जो है सिमट करके रह गए थे। तो तब भी इनको इस बात का पूरा भरोसा था कि पर्दे के पीछे से ऐसे बहुत सारे हाथ हैं जो हमारी मदद करेंगे।
और इस बार भी जिस तरीके से चुनाव से पहले पंजाब को डिजाइन किया गया, वहां पर भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ भी एक विश्वमन किया गया। अकालीज के तो अपने जो उनके कारनामे थे दस साल के शासनकाल के, उसका नतीजा उनको भुगतना था, उसका परिणाम उनको भुगतना था, उन्होंने भुगता। और कांग्रेस की जो अंदरूनी लड़ाई थी वो उसको ले डूबी, तो इनका रास्ता साफ कर दिया गया। लेकिन उसमें एक और संकेत छुपा हुआ था, ये बहुत सारे लोगों ने पकड़ा होगा, बहुत सारे लोग पकड़ नहीं पाए। संगरूर सीट जब खाली हुई और भगवंत मान जो हैं वो मुख्यमंत्री बन गए, तो वहां से खालिस्तानियों के ही एक बंदे को वहां की जनता ने चुना।
जी जी।
संजय जी, मेरी चिंता ये नहीं है कि अरविंद केजरीवाल क्या खेल कर रहे हैं, अरविंद केजरीवाल के पीछे कौन-कौन सी ताकतें मिलकर के खेल कर रही हैं। मेरी, आपकी और हम सबकी चिंता अब ये होनी चाहिए कि ये पंजाब की जनता का जो मूड बन, पंजाब की जनता के एक बड़े तबके का जो ब्रेन वॉश कर दिया गया है, ये अल्टीमेटली फिर हमें वहीं लेकर के जाएगा जहां पंजाब में हमने आपने काले दिन देखे थे। और इसके लिए बहुत सारी ताकतें लगी हुई हैं, उनकी जड़ें कनाडा में भी हैं, ब्रिटेन में भी हैं, यूएस में भी हैं, पाकिस्तान में तो हैं ही, पाकिस्तान में तो बैठे हुए हैं इनके पिट्ठू। और लगातार, मतलब लगातार वहां पर वारदातें हो रही हैं और उन पर अगर सख्ती ना करने का फैसला किसी गवर्नमेंट ने या किसी लीडरशिप ने ले लिया है, तो उसका नतीजा वही देखने को मिलेगा जो हम तीन दिन से मोहाली में इस समय देख रहे हैं।
जी हाँ, मोहाली में इनके ऊपर कुछ भी नहीं किया जा रहा है, बल्कि उनको उकसाया जा रहा है कि तुम चंडीगढ़ की तरफ चले जाओ।
ये तो चंडीगढ़ के जो अपने डीजी हैं, उन्होंने तो इशारों इशारों में कह भी दिया और उन्होंने पंजाब पुलिस पर सवाल खड़े किए हैं। उन्होंने कुछ कठिन प्रश्न पूछ लिए हैं इन लोगों से। इन्होंने पूछा है कि इनके हाथों में हथियार कैसे आ गए और हथियारों के साथ चंडीगढ़ के बॉर्डर तक कैसे पहुंच गए। दूसरे कुछ चित्र वहां के स्थानीय समाचार पत्रों में छपे हैं, तलवारें खुले में बिक रही हैं और तलवारें जो हैं वो रजिस्टर भी की जा रही हैं, किसको दी जा रही है, क्या किया जा रहा है। ये सारी चीजें देख करके अंदर से भय लगता है कि पंजाब को किस तरफ लेकर के जा रहे हैं ये लोग, और कितने पुलिस के जवान और अधिकारी घायल हुए हैं बुधवार को। एक दो तो सब इंस्पेक्टर ही, एक जिनमें एक लेडी भी है, और कुल मिलाकर के जो है 20-25 पुलिस वाले ही घायल हुए हैं, उनमें से 11 तो अभी भी हॉस्पिटल में हैं। तो ये स्थितियां आप निर्मित कर दें। और आज भी, आज भी मतलब उन, उनका मोर्चा फिर चीफ मिनिस्टर के आवास के लिए रवाना होने वाला था। मुझे पता नहीं अभी लेटेस्ट मैंने मालूम नहीं किया। एक मित्र को मैंने वहाँ फ़ोन तो किया था कि भाई क्या स्थिति है, तो वो कह रहा था कि आज फिर वही मोर्चेबंदी है। तो आप सख्ती नहीं करेंगे ऐसे लोगों को, एक महीने से मोर्चा चल रहा है इनका वहाँ एक गुरुद्वारे के पास में, एक महीने से। तो आपने किया क्या है? जब ये किसानों ने, इनकी सरकार बनी बनी थी और किसानों ने लगभग इन्हीं पॉइंट्स पर मोहाली और चंडीगढ़ के बीच का जो ये इलाका है, यहीं उन्होंने भी मोर्चा लगाया था। और भगवंत मान ने तब उनमें से कुछ को बुला करके गले लगाया था, ये तो आप ही की सरकार है, इस तरह की बातें।
हम्म।
आप जाए ना उनको गले लगाएं जिन्होंने पुलिस वालों को दौड़ा दौड़ा करके पीटा है, वज्र वाहन को जो है क्षति पहुंचाई है और पूरा तांडव किया गया है वहां पर। तो जाकर के गले लगाए वहां भगवंत मान और अरविंद केजरीवाल। तो अगर ये नीति आपकी रहेगी कि जो कानून हाथ में ले रहे हैं, जो पुलिस पर प्रहार कर रहे हैं, पुलिस को दौड़ा रहे हैं, उनके वाहनों को जला रहे हैं, तब आप राज्य चलाने के लायक नहीं है, ये कहना पड़ेगा।
लेकिन केंद्र सरकार भी तो बल प्रयोग से इतना बचती रही है, इसके कारण जितने भी इस तरह के उपद्रवी तत्व हैं उनका हौसला लगातार बढ़ता गया है। उनको पता है कि कोई कार्रवाई नहीं होगी। चंडीगढ़ में तो केंद्र सरकार की पुलिस है, यूनियन टेरिटरी की, उनको पता है कुछ नहीं करेंगे। और ये वही हैं, ये वही चंडीगढ़ पुलिस है जिसने तीस लोगों को मार दिया था राम रहीम वाले आंदोलन में, अधिक दिन नहीं हुए उसको।
नहीं, चंडीगढ़ पुलिस तो, मैं तो चंडीगढ़ में रहा हूँ तो मुझे पता है बहुत अच्छे तरीके से। वहाँ मैंने एक अखबार शुरू किया था, मैं प्रभारी था वहाँ। तो मैं ये कह रहा हूँ कि चंडीगढ़ पुलिस हरियाणा पंजाब के जो कैडर से अधिकारी हैं वो वहाँ नियुक्त होते हैं और बढ़िया पुलिस है, अच्छी पुलिस है, अनुशासित पुलिस है। आप शाम को 6-7 बजे के बाद अपनी गाड़ी की मतलब जो हेडलाइट है वो बीम ऊंची करके नहीं चल सकते हैं, वहाँ इतना अनुशासन है। लो बीम पर आपको गाड़ी ड्राइव करनी होती है, उसकी स्पीड आप बढ़ा नहीं सकते हैं। तो बाकी चीज़ें तो वो बर्दाश्त करते ही नहीं हैं।
पर जो आपने बात कही है, ये केवल चंडीगढ़ की बात नहीं है, हमने तो दिल्ली में भी देखा है ना। दिल्ली में तेरह महीने तक कोई दिल्ली की नाक में दम करके बैठ जाए, दिल्ली के गले पर अपना घुटना टेक करके बैठ जाए, सांस भी ना लेने दे दिल्ली को, तीन तरफ से, और केंद्र सरकार मूक दर्शक बन करके बैठ जाए, होम मिनिस्ट्री मूक दर्शक बन के बैठ जाए, वो सुप्रीम कोर्ट के पाले में गेंद उछालने की कोशिश करे कि सुप्रीम कोर्ट ही कोई आदेश दे दे, सुप्रीम कोर्ट भी केंद्र की मंशा को भांपते हुए कुछ ना करे और एक कोई कमेटी गठित कर दे और कमेटी की रिपोर्ट भी आ जाए इन टाइम और फिर उस कमेटी की रिपोर्ट को भी दबा के बैठ जाए। तो ये तो सारा कुछ हमने देखा है। और जब इस तरह से आप पेश आते हैं किसी कम्युनिटी से, किसी क्षेत्र विशेष के लोगों से, उनके हौसले क्यों नहीं बढ़ेंगे? देखिए, कानून के जो मसले होते हैं, कानून के उल्लंघन के जो मसले होते हैं, उनको कानून को ही निपटना चाहिए। वहाँ फिर राजनीति को थोड़ा पीछे कर देना चाहिए। हालांकि जब तीन कृषि कानून वापस लिए थे तो प्राइम मिनिस्टर ने नेशन को एड्रेस किया था और कहा था कि राष्ट्र हित में मैं वापस ले रहा हूँ। लेकिन संकेत आप दे रहे हैं कि कुछ ऐसा रचा जा रहा है, कुछ इस तरह की बातें की जा रही हैं कि पंजाब को अराजकता के एक नए दौर में धकेलने की साजिशें हो रही हैं, देश के भीतर भी और देश के बाहर भी। लेकिन साहब, ऐसे तो शासन नहीं चलता, ऐसे तो सरकारें नहीं चलती हैं। इस तरह अगर आप डर डर करके शासन करेंगे तो फिर जो हम तमाशा इस समय देख रहे हैं चंडीगढ़ और मोहाली के बीच में, ये तमाशे रोज होंगे और हर जगह होंगे। और मैं एक बात और बता रहा हूँ, जितना सेंसिटिव आपका जम्मू कश्मीर है, उससे कम सेंसिटिव पंजाब नहीं है। और पंजाब के वो अंधेरे काली रातें हमने देखी हैं जब लालड़ू में बस से उतार करके हिंदुओं को भून दिया गया था, और वहाँ हमने पंजाब केसरी के भी दो लोगों पर अटैक होते हुए देखे थे। बहुत सारे ऐसी वारदातें हैं अमृतसर से लेकर जलंधर, लुधियाना और चंडीगढ़ के आसपास। और ये एसवाईएल आज तक क्यों नहीं बन पाई है? एसवाईएल ना बन पाने की एक सबसे बड़ी वजह यह है कि जो वहाँ इनके खालिस्तानियों के, चरमपंथियों के, उग्रवादियों के जो पिट्ठू हैं, जो उनके नाम, उनकी उनकी आड़ में राजनीति करते रहे हैं, उन्होंने इस मामले को भावनात्मक बना करके और कई चुनाव लड़े और जीते हैं।
तो ये अब किसी के बस का रह नहीं गया है और कई इंजीनियर और कर्मचारी मार डाले थे उग्र उग्रवादियों ने, जब वो एसवाईएल का बचा हुआ हिस्सा बनाने की कोशिश कर रहे थे। हरियाणा में तो सारी बन गई थी, पंजाब का कुछ हिस्सा बचा हुआ था, उसको बनाने की कोशिश कर रहे थे एक इंजीनियर के नेतृत्व में, उनकी हत्या कर दी गई। तो ये पूरी तरीके से एक ऐसी राख के ढेर पर बैठा हुआ है पंजाब इस समय, कभी भी सुलग सकती है इसके भीतर दबी हुई आग। और इसको कुछ पॉलिटिशियन जिस तरीके से हवा दे रहे हैं, जिस तरीके से इसकी अनदेखी कर रहे हैं, ये बेहद खतरनाक हो सकता है।
देखिए <clears throat> समस्या जो मुझे लगती है, क्योंकि पंजाब में जो आतंकवाद समाप्त हुआ वो इसीलिए समाप्त हुआ क्योंकि जो वहाँ की अधिसंख्य जो जनसंख्या है वो इसे तो नहीं चाहती, लेकिन समस्या ये उत्पन्न हो गई थी जब तक केपीएस गिल के हाथ में कमान नहीं आई तब तक ये समस्या थी कि इन बदमाशों के, गुंडों के, आतंकियों के विरुद्ध सरकार खड़ी नहीं होती थी, तो इसलिए लोग सोचते थे कि साहब हम क्या करें, हमें तो चुप ही रहना पड़ेगा। और जब सरकार खड़ी हुई तो जनता सारी की सारी उनके साथ में आ गई। आज भी वही हो रहा है, यही फार्म लॉज में हुआ कि जो गुंडे बदमाश हैं, जो आपके चार छः प्रतिशत होंगे, उन्होंने पूरा सिस्टम हाईजैक किया हुआ है और सिस्टम जो है वो उनको ही एक प्रकार से तुष्टीकरण करता जा रहा है और जो उनके विरोध में है वो शांतिपूर्ण लोग हैं चूंकि, तो यदि उनमें से कोई बोलने की हिम्मत कर दे तो कैसे करे, जब वो देख रहे हैं कि सरकार ही बोलने की हिम्मत नहीं कर पा रही, तो जो आम आदमी इनके विरोध में है, जो अधिसंख्य है, बहुसंख्य है, और बहुसंख्य क्या मैं कहूँगा नब्बे प्रतिशत है, लेकिन वो इनसे सही मायने में पूछे कि पहले ही आतंकित हो चुका है मानसिक रूप से।
देखिए, पंजाब में आतंकवाद अगर मिनिमाइज किया गया था, ख़त्म किया गया था, कुछ-कुछ तत्व तो रहे, बहुत सारे तो जेल में गए, बहुत सारे ऊपर चले गए, ऊपर भेज दिया गया, कुछ भाग खड़े हुए। तो अगर वहाँ पर आतंकवाद की नली तोड़ दी थी सरकार ने, पहले रिबेरो साहब, फिर केपीएस गिल और चीफ मिनिस्टर की विल पावर, और कहना होगा उस समय कांग्रेस की सरकार थी जिसने ये किया। ये सब तब होता है जब ज़मीन से आपको कोऑपरेशन मिलना शुरू होता है, पब्लिक से फीडबैक मिलना शुरू होता है, पब्लिक से इंफॉर्मेशन मिलनी शुरू होती है। और यही काम जम्मू कश्मीर में भी हुआ है। जम्मू कश्मीर में भी जो पाकिस्तान के भाड़े के टट्टू भेजे जाते थे, उनका खात्मा किस तरीके से हुआ है? क्योंकि उन्होंने जो आम शहरी थे, जो अमन पसंद लोग थे, उनकी माँ बहन बेटियों की इज्जत पर हाथ डालने शुरू कर दिए थे, उनको ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया था, उनके यहाँ वो छिपते थे। और एक एक स्थिति आती है जब बाकी सारी चीज़ें आदमी बर्दाश्त कर लेता है, लेकिन कोई अगर उनकी माँ बहन बेटियों पर हाथ डाले, उनकी असमत पर हाथ डाले, तो फिर वो बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। एक उसकी जो सहन शक्ति है वो ख़त्म हो जाती है। तो जम्मू कश्मीर में भी यही हुआ है। वहाँ एजेंसियों को सूचनाएं मिलनी शुरू हुई, बहुत सारे जितने भी आतंकवादी संगठन हैं उनके जितने भी सो कॉल्ड कमांडर थे और उनके जो सरगना थे वो मारे गए। अब तो टू डिजिट में वहाँ आतंकवादी बचे हैं, जिसको गवर्नमेंट कह रही है कि हम अगले एक सवा साल में ख़त्म ही कर देंगे। पंजाब में भी यही हुआ था। पंजाब में भी इतने काले दिन देखने के बाद एक सवेरा हुआ था। लेकिन सवाल ये है कि जो इस समय खालिस्तान में बैठे हुए हैं और दूसरी जगहों पर बैठे हुए हैं, ना तो हम उनकी मुश्कें कस पा रहे हैं और ना ही जो देश के भीतर बैठ कर के उनके अभियानों को चलाते हैं, ना हम उनको उनकी धरपकड़ कर पा रहे हैं, उनकी सही जगह पहुंचा पा रहे हैं उनको। तो ये एक, जैसा मैंने पहले कहा है कि एक बहुत खतरनाक सिचुएशन में आकर के पंजाब खड़ा हो गया है। यहाँ से आप अगर आंख मूंद करके बैठ गए तो बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी, पहले से बड़ी कीमत चुकानी पड़ेगी। तब तो इंदिरा गांधी को अपनी जान गंवानी पड़ी थी ब्लू स्टार ऑपरेशन करा करके। पहले आपने भिंडरावाले को खड़ा किया, उस उनके दैत्य को खड़ा किया, और जब वो हथियारों के साथ अपने साथियों के साथ हरमंदर साहब में जाकर के घुस गए, तब आपको बराड़ साहब को बुलाना पड़ा मेरठ से और कहना पड़ा कि भाई आप जाइए और जाकर के जो है ये ऑपरेशन को लीड करिए। तो वो हुआ, लेकिन उसकी भी कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी इस देश को। आप मतांतर हो सकते हैं इंदिरा गांधी के तौर तरीकों से, उनकी आइडियोलॉजी से, उनकी लीडरशिप से, लेकिन एक प्रधानमंत्री को इस तरीके से ख़त्म कर दिया जाए, उनके घर के भीतर ख़त्म कर दिया जाए, इससे बड़ा लॉस कोई हो नहीं सकता है किसी देश का। और कितने ख़राब संकेत जाते हैं इससे। तो क्या हम फिर उसी तरफ तरफ लौट रहे हैं? आप अगर इस तरह के लोगों को जो तलवारें लेकर के पुलिस वालों के सामने भी खड़े हो जाएं, भिड़ जाए, उन उनको दौड़ा दौड़ा करके पीटे, उनके वाहनों को आग लगा दें, ऐसी मतलब अगर ऐसी सरकार पंजाब में इस समय बैठी हुई है, तब तो सोचना पड़ेगा। और केंद्र इसलिए मूक दर्शक बन के बैठा रहे या चंडीगढ़ पुलिस इसलिए सहमी रहे, संकोच में रहे कि साहब अभी ऊपर से कोई ऐसा इशारा नहीं मिल रहा है, तो वोट बैंक की अगर आप चिंता करेंगे, कानून तोड़ने वाले आपके वोटर नहीं हो सकते हैं। वो समाज के और देश के विरोधी हैं और देशद्रोही हैं, मैं तो ये कहूँगा। उनको उसी तरीके से टैकल करना पड़ेगा, नहीं तो बहुत देर हो जाएगी। और जो आप शुरू में कह रहे थे, <clears throat> इनके जो सरजी के हसीन सपने हैं, देखिए मुझे नहीं पता कि क्या सोच करके पंजाब की जनता ने
मैं एक मिनट आपको यहाँ पर थोड़ा सा रोकूंगा क्योंकि सर जी पर हम आते हैं, बीच में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूं, क्योंकि मैं जब केंद्र सरकार को कहता हूं तो केंद्र सरकार का ये रवैया जो है इन खालिस्तानियों के प्रति, ये लगातार केवल एक पंजाब में ही परिलक्षित नहीं हो रहा है, अलग-अलग स्थानों पर हो रहा है।
जी।
आप देखिए कि जो 300 से अधिक लोग जो ब्लैक लिस्ट में थे, पहले तो इनको पता नहीं कौन से तुष्टिकरण के तहत जो है उनको ब्लैक लिस्ट से हटा दिया गया, और उससे कोई उनका हृदय परिवर्तन हुआ हो ऐसा तो कोई भी मुझे ज़रा सा भी नहीं दिखा। उन्होंने आना जाना आरंभ कर दिया भारत में, और उनमें से एक ने तो <laughs> बाकायदा इन उपद्रवियों के लिए लंगर खोले थे जो ये दिल्ली घेर के बैठे हुए थे, उसको जो है वो आपने पुरस्कार भी दे दिया और ये भी कह दिया कि साहब कि मैं, मेरे से गलती हो गई कि साहब। अब आप ये देखिए, मैं आपको लेटेस्ट बताता हूँ जो अभी मेलबर्न में किस्सा हुआ। मैं मेलबर्न में था करीब डेढ़ महीने तक, और वहाँ पर जो <clears throat> कम्युनिटी के लोगों से हमारे जो कई समूहों में कई बार वार्ता हुई, तो उनका सबका एक ये था कि साहब कि ये जो इंडियन कॉन्सुलेट है ये हमें ओवरसीज सिटीजन तो मानती है, लेकिन हमारी कोई बात नहीं सुनती। ये हमारा जो हाई कमीशन है और जो ये मेलबर्न की कॉन्सुलेट है वो कुछ बिल्कुल हमारी बात नहीं सुनती। 29 तारीख को इनका वो तथाकथित रेफरेंडम होना था, अब क्या 300 लोग मिलके कौन सा रेफरेंडम करते, ये भी एक बड़ी विचित्र बात है, लेकिन उन्होंने वहाँ उपद्रव किए। तो उसकी, उसका अनुमान, उसकी आशंका बहुत पहले से थी। लोग लगातार इनको लिख रहे थे। इन्होंने आ, कोई खाना पूरी की हो तो की हो, ये न, इन्होंने ना जाके उससे पहले 12 तारीख से, 12 जनवरी से इन्होंने कार्यक्रम आरंभ कर दिए थे। सबसे पहले वहाँ पे ये आपके ये जो अक्षरधाम वाले हैं उनके मंदिर पे इन्होंने नारे लिखे, उसके बाद फिर इस्कॉन पे और एक और मंदिर है, तो तीन मंदिरों को उन्होंने वैंडलाइज किया, उनके ऊपर जो है उन, उनका <clears throat> दूषित किया।
इन्होंने किसी से बात नहीं की, ना हाई कमिश्नर ने ना आपके कॉन्सुलेट। हद तो तब हो गई कि 26 जनवरी को मेलबर्न कॉन्सुलेट के ऊपर झंडा फहराया जाना था। आप ये, मैं आपको पूरा बता रहा हूँ कि ये जो सेंटर की लचर नीति है उसका प्रभाव और उसका संदेश जो है वो पूरी ब्यूरोक्रेसी पर और पुलिस पर किस प्रकार जाता है। 26 जनवरी को 9 बजे ध्वजारोहण था, तो बाहर जो है वो खालिस्तानियों ने कुछ मतलब मुश्किल से 10-20 वो वहां पर आकर प्रदर्शन कर रहे थे। तो इन्होंने क्या किया कि बजाय इसके कि उनको कन्फ्रंट करें, बजाय इसके कि पुलिस बुलावें, पुलिस बुला के और, और शांत से उनके सामने उनके खड़े होकर अपना ध्वजारोहण करें, 9 बजे की बजाय 7 बजे ध्वजारोहण कर दिया। अब देखिए हमारे वहाँ जो काउंसलर हैं सुशील कुमार जी, उनकी जरा वीरता देखिए और उनकी जरा प्रेजेंस ऑफ माइंड देखिए कि ये भारतीय ध्वज का अपमान स्वयं कर रहे हैं। इससे बड़ा अपमान क्या हो सकता है कि जो आपने समय दिया हुआ है उससे पहले आप चुपचाप कर लें, अरे भाई ठीक है चलिए हमने खाना पूर्ति कर ली किसी तरह से, ये, ये, ये हो गया काम। फिर 29 तारीख से 29 तारीख को रविवार था और वहां पर हाई कमिश्नर साहब आते हैं और हाई कमिश्नर साहब जो हैं वो क्या करते हैं, वो 28 तारीख को ऑस्ट्रेलियन ओपन टेनिस देखते हैं। आप जरा देख रहे हैं ये, ये हमारे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के सीनियर ऑफिसर हैं, 1988 बैच के <clears throat> जो वहां पर लगे हुए हैं, मनप्रीत जी। हाँ, तो 28 तारीख को वो ये देखते हैं, लोग मुझको पिक्चर फॉरवर्ड करते हैं। 29 तारीख को नाटक होता है, मैं उसको ट्विटर पे कर देता हूँ। तो फिर उसके बाद अगले दिन जाके वो विक्टोरिया गवर्नमेंट से और विक्टोरिया के जो और लोग हैं उनसे मिलते हैं, वक्तव्य जारी करते हैं। फिर उसके अगले दिन और फिर उसके अगले दिन जो है वो उन मंदिरों में जाते हैं जहां पर उनको दूषित करने की और उनकी घटनाएं हुई थी। तो ये जो आपके पूरे कुएं में ही भांग है इस समय। आप कनाडा में पता कर लीजिए कि किस तरह से कनाडा में हमारे जो हाई कमीशन है और उसके साथ <coughs> एक मिनट, ये किस तरह से हाई कमीशन के साथ में ये व्यवहार करते हैं और वो जो है वो इनको मनाने में लगे रहते हैं। वो बताया मैंने, जो ब्लैक लिस्ट थी वो ब्लैक लिस्ट ख़त्म कर दी। <coughs> तो यदि इस प्रकार का व्यवहार रहेगा तो जो लोग भी विरोध में हैं वो भी, मतलब विरोध करने वालों की संख्या, मैं ये कहूँगा कि विरोध करने वालों की संख्या यदि सत्तर है तो इनकी संख्या जो है ये दो या तीन है <coughs> और उनमें से बीस तीस ऐसे हैं जो बीच में खड़े रहते हैं। लेकिन ये जो सत्तर प्रतिशत हैं, ये जब भारतीय सरकार का व्यवहार देखते हैं तो ये फिर इनको लगता है कि साहब कि हमें तो हमें सुरक्षा देने कोई नहीं आएगा। अब ऑस्ट्रेलिया गवर्नमेंट है या कनाडा गवर्नमेंट है, वो तो ये देखते हैं कि हाँ ठीक है, ये एक ब्राउन दूसरे ब्राउन से लड़ रहा है, हमें क्या लेने देना। वो एक उनका जो एक रेसिस्ट एटीट्यूड भी रहता है कि ठीक है एक दूसरे को उनके आपस में हो रहा है तो। लेकिन भारत जो है वो ऑस्ट्रेलिया से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट करने जा रहा है, उनकी इकोनॉमी जो है वो भारत के ऊपर निर्भर हो रही है क्योंकि चाइना से वो डीकपलिंग हो रही है उनकी। लेकिन नहीं, कुछ भी जो है वो मनप्रीत वोरा जी जो है वो हाई कमिश्नर साहब, वो बस वो खाना पूर्ति करने के बाद उसके बाद उन्होंने कुछ नहीं किया। और वहाँ की हिंदू कम्युनिटी लगातार <coughs> इस पर बात कर रही है और इस इन चीज़ों को हाईलाइट कर रही है, लेकिन नो, कुछ नहीं, हाई कमिश्नर साहब मजे कर रहे हैं। वो एक दो साल उनके रिटायरमेंट में है, बस उसका देख रहे हैं कि हाँ किसी तरह से हम जो है वो रिटायरमेंट के पहले या तो यहाँ से रिटायर हो जाए शांति से, बड़ी जगह है, ए क्लास पोस्टिंग मानी जाती है ऑस्ट्रेलिया की। तो ये हालात है। तो मैं चंडीगढ़ तो मैं जानता हूँ, मैं डीजी को पर्सनली जानता हूँ चंडीगढ़, वेरी फाइन ऑफिसर, बहुत ही मेटिकुलस हर तरह से, और उसको ऊपर से इंस्ट्रक्शंस हैं तभी वो इनके ऊपर कार्रवाई नहीं कर पा रहा है। जैसे कि दिल्ली पुलिस नहीं कर पाई थी, जब हम लोग लगातार बात करते थे कि ये तो ये जो बैठे हुए हैं वो एक एसएचओ के लिए, एक एसएचओ का काम है, अधिक से अधिक एक एसीपी का काम है इनको खदेड़ना, लेकिन नहीं, यहाँ तक कि योगी आदित्यनाथ को रोक दिया, ध्यान है आपको,
<laughs>
जब वो इसको टिकैत को उठा के ले जा रहे थे तब। तो ये तो मुझे लगता है कि कि केजरीवाल तो धूर्त है, लेकिन इस केजरीवाल की धूर्तता का इलाज तो करना पड़ेगा ना, बिना इलाज किए तो फिर ये लाइलाज हो जाएगा मर्ज।
नहीं, नहीं, ये संजय जी, ये और भी खतरनाक बात है कि जो यहाँ का बहुसंख्यक है आ, वो कितना शांत रहता है आम तौर पर। बहुत जब अति होती है या सिर के ऊपर से पानी गुजरता है तभी वो सड़कों पर केवल प्रदर्शन करने के लिए उतरता है, अपना विरोध जताने के लिए या अपनी बात ऊपर तक पहुंचाने के लिए। हमने बहुसंख्यकों को कभी तलवार लेकर के पुलिस पर इस तरीके से अटैक करते हुए नहीं देखा है। हमने कभी वो शाहीन बाग वाले दृश्य उनकी तरफ से नहीं देखे हैं, या किसी के गले काट दो, हमने नहीं देखा है ये सब। ये खुद को अल्पसंख्यक भी कहते हैं, ये खुद को असुरक्षित भी कहते हैं, ये ये भी कहते हैं कि जी हमारे साथ अन्याय हो रहा है, और ये सबसे ज़्यादा हिंसक भी हैं। केवल ये अकेली वारदात नहीं है जो हम मोहाली और चंडीगढ़ के बीच में देख रहे हैं पिछले तीन चार दिन से। इससे पहले भी जो पटियाला में हुआ था उसको कौन भूल सकता है, किस तरीके से एक अधिकारी का ही हाथ काट दिया गया था लगभग, और खुल करके हिंसा हुई थी वहां। तो एक ऐसा काम हो गया था संजय जी कि जो पंजाब में कभी नहीं हुआ, आतंकवाद के दिनों में भी नहीं हुआ। एक मंदिर पर अटैक किया गया था, ये कभी नहीं हुआ था। और तब तो अमरिंदर सिंह की या चन्नी की सरकार थी, कांग्रेस की सरकार थी, तब तक तो ये आए भी नहीं थे।
<clears throat> अमरिंदर सिंह की सरकार थी और उसी समय जो है वो आपके अमरिंदर सिंह की सरकार में वो वहाँ काली मंदिर पर हमला किया था इन निहंगों ने।
बिल्कुल। तो ये मैं कह रहा हूं कि इतने खतरनाक सिचुएशंस इस समय है, और अभी भी अगर मोदी साहब को ये चिंता है कि 2024 में मेरी वापसी में कहीं कोई कसर ना रह जाए, कोई दो चार सीटें कम ना रह जाएं, कोई कम्युनिटी मेरे से नाराज ना हो जाए, तब ऐसे नहीं चलता।
नहीं, पंजाब में तो वैसे भी सीटें नहीं मिलनी है, तो क्या नाराज होकर आपको आज तक हिस्ट्री में मैक्सिमम सीटें तीन मिली हैं।
हाँ, तीन मिली हैं जब आप अकालीज के साथ।
इतिहास में अधिकतम सीटें आपको नहीं, तीन भी कहाँ मिली, तीन तो कुल लड़ते ही थे ये।
हाँ, तीन मिली हैं एक बार, एक बार तीन मिली।
नहीं, दो ही मिली है, दो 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 से अधिक नहीं मिली। होशियारपुर, पठान और आपके गुरदासपुर, होशियारपुर, गुरदासपुर और तीसरी अमृतसर लड़ते थे, तो कई बार अमृतसर मिल जाती थी, कई बार नहीं मिलती थी। तो ये अधिकतम ये मिल वहाँ ले सकते थे तो तीन ले सकते थे। और तो सीटें तो वैसे भी वहाँ नहीं मिलनी है, तो ये कौन सी पॉलिटिक्स है?
आप तो राजनीति अच्छी तरह से समझते हैं, तो यदि उनके वोट लेने के लिए <laughs> क्या आप जो है वो बहुसंख्यक जो आपका कोर वोटर है उसको आपको रुष्ट करना चाहिए?
यही नहीं, मेरा कहना ये है कि जो लगातार भारतीय जनता पार्टी की तरफ से ये संकेत दिए जा रहे हैं, बल्कि प्रचारित किया जा रहा है कि प्रधानमंत्री जी सात लोक कल्याण मार्ग पर सिखों के अलग-अलग प्रतिनिधि मंडलों से मिल रहे हैं, खुद प्लेट उठा करके उनको दे रहे हैं, उनकी खातिरदारी कर रहे हैं, उनसे फीडबैक ले रहे हैं, मतलब भरोसा बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं, जो एक विश्व वमन कर दिया गया था।
जिनका भरोसा बहाल है उनके भरोसे और कितना आप बहाल करोगे? आपको तो उनके साथ खड़ा होना पड़ेगा।
मेरा कहना ये है संजय जी के मेरा कहना ये है कि संजय जी आप जो करना है उनसे उनके साथ करते रहिए, पर जो उद्दंडी हैं, जो कानून को तोड़ रहे हैं, जो पंजाब का माहौल खराब कर रहे हैं, अल्टीमेटली देश का माहौल खराब कर रहे हैं, वो चाहे कनाडा में बैठा है, चाहे पाकिस्तान में बैठा है या ऑस्ट्रेलिया में ये बदतमीजी हो रही है, उनको ठुकवाइए ना, या तो खुद खुद ठोकिए। अब तो आपके पास राफेल भी आ गए, दूसरे भी आ गए। आप जो बार-बार ये कहते थे कि हम तो अब घर में घुस करके मारने वाले लोग हैं, तो आपके पास सूचनाएं होंगी, ये कहाँ हैं जो इस तरह की खुरापातें यहाँ वहाँ बैठ करके यहाँ के लिए रच रहे हैं, तैयार कर रहे हैं। ठीक है, आपने दावे किए कि साहब हमने जो जम्मू कश्मीर में फंड आ रहा था उसकी गर्भनाल जो है वो काट दी है, अब फंड नहीं आ रहा, पत्थरबाजी नहीं हो रही, अलगाववादी भी बकबक नहीं कर रहे हैं, दूसरे लोगों पर भी अंकुश लगा लिया है। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है? यहाँ तो लगातार ड्रोन्स आ रहे हैं।
देखिए, एक मिनट रोकूं आपको मैं। जम्मू कश्मीर में भी 370 के बाद से इन्होंने अमित शाह के एक तरह से हाथ बांध दिए थे और सारे वही काम आरंभ हो गए थे जो 370 के पहले होते थे, महबूबा की सरकार में या फारूक फारूक अब्दुल्ला या उमर अब्दुल्ला की सरकार में। तो आपको ध्यान है कि कम से कम jaipur dialogues की ओर से और कश्मीरियों के साथ मिलके हमने 2 वर्ष से ऊपर एक कैंपेन चलाया है, बिल्कुल एक दिन भी हमने उसमें अपना स्वर धीमा नहीं किया और लगातार जो इनकी नीतियां थीं कश्मीर की, उनकी आलोचना की। तो अब हमें देखने को मिल रहा है कि वास्तव में कुछ एक्शन जो वहां के वास्तविक ये पूरे अलगाववाद के जो जन्मदाता और जो पालनहार हैं उनके ऊपर अब आरंभ हुआ है। तो अब आरंभ हुआ है तो जो जनता चुपचाप बैठी हुई थी यही मान के कि भैया इनकी ही चलनी है, हम क्यों आ, आपस में है, अब वो जनता भी मुखर होकर सामने आ रही है।
उनका सपोर्ट मिल रहा है। तो इसी तरह से करेंगे तो पंजाब में भी सपोर्ट मिलेगा, ऐसे थोड़ी सपोर्ट नहीं मिलेगा। लेकिन ये जो है एक जिसको बोलते हैं कि जैसे पॉलिसी पैरालिसिस या बिल्कुल हम डर डर के ही चलेंगे, उसी उसी से लोग जो है वो आनंदित रहेंगे, ये तो मेरी समझ में नहीं आता।
नहीं, ये करना पड़ेगा। आपको जिसको सम्मान देना है आप सम्मान दीजिए, जिसके जिसके साथ बैठ कर के आपको खाना खाना है खाना खाइए, जिसका विश्वास अर्जित करना है विश्वास अर्जित करिए। लेकिन जो आपके यहाँ आग लगाने के लिए तमाम साजो सामान जुटा करके भेज रहा है, तैयार कर रहा है, यहाँ पे अपने लोगों को तैयार कर रहा है, उन पर आपको कार्रवाई करनी पड़ेगी और कानून सम्मत जो है कार्रवाई करनी पड़ेगी। और कुछ मामलों में हुई भी है, ऐसा नहीं है कि कार्रवाइयाँ हुई नहीं है, गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं। मुझे तो याद है कि फ्रांस में भी एक गिरफ्तारी कराई गई थी। तो संकेत दिए जा रहे हैं, लेकिन जितनी कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। अब तो जो मैं बता रहा था, सीमा पार से ड्रोन के जरिए ना केवल ड्रग्स बल्कि हथियार डाले जा रहे हैं और वो पंजाब में डाले जा रहे हैं, क्योंकि इनको लगता है कि वहाँ तो जम्मू कश्मीर में अब वो सारी कारस्तानियाँ करना इतना आसान नहीं रह गया है। वहाँ कई लेयर की सुरक्षा व्यवस्था हो गई है, कुछ ड्रोन्स वगैरह, कुछ दूसरी चीज़ें भी इन्होंने कर ली है, कुछ फेंसिंग हो गई है, लेकिन यहाँ पंजाब में शुरू कर दिया उन लोगों ने और बहुत सारे हथियार पकड़े भी गए। जब कैप्टन अमरिंदर सिंह मुख्यमंत्री थे तो वो प्राइम मिनिस्टर से भी आके मिले थे, होम मिनिस्टर से भी आके मिले थे, उनको बताया भी था कि ये कितना बड़ा खतरा हो सकता है। तो ये चीज़ें जो हैं एड्रेस करनी पड़ेंगी, वोट की चिंता अलग रख करके ये करना पड़ेगा, नहीं तो वहाँ पर बहुत खतरनाक सिचुएशंस जो है वो क्रिएट होने वाली है।
जी, तो अब आइए हम दर्शकों के प्रश्न ले लेते हैं। उससे पूर्व दर्शकों से अनुरोध है कि कृपया इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें, साथ में आप लोग जो हैं वो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी दबाएं और हमारे चैनल को आप सहयोग भी करें। प्रश्न राहुल शर्मा जी कह रहे हैं, सर क्या आपको नहीं लगता इसके लिए भाजपा ही जिम्मेदार है? किसान आंदोलन से इनका तुष्टीकरण किया जा रहा है, ऑस्ट्रेलिया कनाडा में भी इनको इग्नोर करते हैं, इन्होंने इंदिरा गांधी को भी फेल कर दिया।
वो तो हम अभी कह ही चुके हैं बहुत सारी बातें, उसको फिर से रिपीट करना ठीक नहीं है। ये ढील है और ढील इस तरह के मामलों में बिल्कुल भी ठीक नहीं है। देखिए, राष्ट्रहित सर्वोच्च होना चाहिए, बाकी सारी चीजें तो बाद में आती हैं। और मुझे नहीं लगता कि अगर ये सख्ती करेंगे इस तरह के तत्वों पर तो इनके वोटों में कोई बड़ी भारी कमी आ जाएगी, बल्कि ऐसी कार्रवाइयां जब होती हैं तो जो दूसरे शांति प्रिय लोग हैं, विकास चाहते हैं, वो लोग और यूनाइट होते हैं आपके पीछे। तो देश हित को आप सर्वोच्च रख करके ही सोचेंगे और कार्रवाई करेंगे, तभी देश की रक्षा और सुरक्षा भी है।
नेक्स्ट। ढीला सुराख शरीफ, ओहो क्या नाम है भाई। प्रणाम संजय जी और ओंकार जी। कल प्रदीप जी आपका अखबार को सुन रहा था। दिल्ली का इस्लामाइजेशन रोकने के लिए असेंबली डिसॉल्व करके लद्दाख या चंडीगढ़ जैसे यूटी बनाना होगा दिल्ली को। ये तो पार्लियामेंट के हाथ में <laughs> लेकिन करने के लिए थोड़ा हिम्मत जुटानी पड़ेगी।
नहीं, नहीं, दिल्ली में तो विधानसभा की और मुख्यमंत्री की जरूरत ही नहीं है। ये तो घड़ी की चौथाई में ये काम हो जाना चाहिए, लेकिन जैसा संजय जी ने कहा इसके लिए इच्छा शक्ति चाहिए। तो इच्छा शक्ति जुटाएंगे आप कर देंगे, क्योंकि दिल्ली को बार-बार अराजकता में डालने की कोशिश हो रही है। ये तीसरे लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं जिनके साथ टसलबाजी चल रही है। कोई लेफ्टिनेंट गवर्नर ढंग का नहीं आया है इनकी दृष्टि में, और इनको अपनी हदें पता नहीं है, या जब चुनाव लड़ रहे थे तब इनको पता नहीं था कि दिल्ली सरकार की सीमाएं क्या हैं, अधिकार कितने हैं। अब इनको सारे अधिकार चाहिए, तो आप, आपके पास एक राज्य तो है, उसको संभाल लो, जहां आपके पास पुलिस भी है और सारे अधिकार हैं। वहां क्या कर रहे हैं जो दिल्ली में ये क्रांति कर देंगे। और ना भूलें, दिल्ली जो है वो नेशनल कैपिटल है। यहाँ तमाम संवेदनशीलता के क्षेत्र हैं, सेंसिटिव एरियाज हैं, वो ऐसे गैर जिम्मेदार पार्टी और नेता के हवाले नहीं किए जा सकते हैं। जी।
जी नेक्स्ट।
आ, वही साहब ढीला जी का है, केजरुद्दीन नेहरू 2.0 है, बर्बाद कर दिया दिल्ली को।
<laughs> दिल्ली वालों की समझ में आए तब ना, ये बाकी सबकी समझ में आ रहा है, दिल्ली वालों की समझ में नहीं आ रहा है अभी। ये जो फ्री फ्री का जो मसला है, जिसकी चर्चा लगातार हम लोग भी कर रहे हैं कि ये जो आर्थिक अनीतियां हैं और ये जो तौर तरीके हैं, माफ़ कीजिएगा ये बीच में
आपके आपका पिक्चर गायब हो गई।
एक अनवांटेड मेल वो आ गई, कॉल आ गई, एक मिनट।
कृपया बने रहें, ओंकार जी वापस आ रहे हैं तुरंत ही। साथ में आपको पुनः याद दिला दूं कि इस आपको इस वीडियो को शेयर करना है, लाइक करना है, साथ में आपको चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और सपोर्ट भी करना है। जी।
तो मैं ये कह रहा था कि दिल्ली में सरकार की तो कोई ज़रूरत है नहीं, मतलब प्रदेश सरकार की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर का पूरा जो मसला है वो होम मिनिस्ट्री देखती है, वो जिम्मेदार है, दिल्ली पुलिस जिम्मेदार है। और यहाँ के लोगों को अगर वो फ्री फ्री की आदत पड़ गई है तो उसका तो कोई इलाज है नहीं। और ये फ्री फ्री का जो मसला है ये लोगों को एक तरीके से नाकारा भी बनाता है, नालायक भी बनाता है कि वो कुछ ना करो या कम करो, उतने में बाकी चीज़ें फ्री में मिल जाएंगी। तो मुझे पता नहीं किस मानसिकता के तहत ये काम करते हैं। और हमने आसपास के कम से कम दो देशों को तो देख लिया है बर्बाद होते हुए, श्रीलंका को और पाकिस्तान को। हालांकि वहाँ कोई फ्री का मसला तो नहीं है, हाँ लैक ऑफ पॉलिसी के मसले हैं और कुछ दूसरे भ्रष्टाचार के भी मामले हैं, लेकिन यहाँ तो मतलब हमारी आपकी देखती आंखों ये सब हो रहा है।
कम से कम 7-8 राज्य तो इस समय देश के ऐसे हैं जो मतलब अगर केंद्र का वरद हस्त ना हो और एक छतरी ना हो सिर पर, तो वो बर्बादी के कगार पर खड़े हुए हैं। कोई 5 लाख करोड़ के कर्ज में दबा हुआ है, कोई 6 लाख करोड़ के कर्ज में दबा हुआ है और
पंजाब सबसे बड़ा एग्जाम्पल है।
बिल्कुल, पंजाब है, बंगाल है, तमिलनाडु है, मतलब कई स्टेट हैं इस समय जो बहुत बुरी हालत में है। तो जब ये संभल जाएं, और कल प्राइम मिनिस्टर ने अपने भाषण के करीब-करीब अंत में ये बात कही भी है, ये चिंता जाहिर की भी है कि भाई ये मत करिए आप। अब प्रदेश अगर बर्बाद होंगे तो अल्टीमेटली देश ही बर्बाद होगा। जी संजय जी।
नेक्स्ट, ये भी इन्हीं सज्जन का ही है। संजय जी, 2004 से 14 Congress rule was the worst in India's history. They destroyed PSUs including BSNL, love jihad by Urdu wood, no defence purchase. LCA Tejas first flight was in 2001 and Modi had to finish it.
देखिए, उनकी, उनके जो भी कारनामे थे, कारस्तानियाँ थी, उसी की वजह से तो 2014 में अल्टीमेटली, अ, नई पार्टी को और नए नेता को अवसर दिया गया है। तो लोग अब इनकी तरफ उम्मीदों की नज़र से देख रहे हैं। बहुत, हम ये नहीं कह रहे हैं कि कोई गलत दिशा इन्होंने पकड़ रखी है, बिल्कुल सही दिशा है, अच्छी, अच्छा काम भी कर रहे हैं, लेकिन कई फ्रंट अभी हैं जहां पर कुछ प्रश्न उठ रहे हैं, तो उनकी तरफ भी ध्यान देना पड़ेगा।
जी नेक्स्ट, इनका ढीला जी का ही है, रल्स का इम्प्रूवमेंट के लिए पत्रम पुष्पम संजय जी धन्यवाद। मशीनरीज का भी एक बनाइए, मैं सपोर्ट करूंगा। लैंड जिहाद of S C S T, land भी इंक्लूड कीजिए। पूरा चिकन नेक और आधा असम लैंड जिहाद है। जी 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 अवश्य अवश्य अवश्य, आपका स्वागत है। Next, Shrek Kanchar, is BJP doing this to get votes from silent majority?
क्या समझते हैं संजय जी, बताइए।
<laughs> Silent majority तो इससे दुखी ही होगी, उससे प्रसन्न तो किसी भी प्रकार नहीं हो सकती। तो इसी के साथ आज के ये प्रश्न भी पूर्ण होते हैं और हमारा कार्यक्रम भी पूर्ण होता है। तो हम अभी सभी दर्शकों को धन्यवाद देते हुए ओंकार जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम।